पहले आपके पास आती हुशु प्रियांका जी दोनो ठीक है सुजाता जी देखे इससे एक सवाल उस वक्त मुझे भी याद है बहुत बहुत से इस पर हुई थी एक सवाल ये भी था कि विदिन पार्टी भरश्टाचार बहुत होता था क्योंकि कॉंग्रस पार्टी के नाम पर कोई किसी से पैसे ले रहा है उसका कोई अकाउंट नहीं है कोई मतलब पार्टी के नाम पर उगाही कर सकता है लोगों से पैसे ले सकता है और शायद पार्टी को इसके बारे में पता भी नहीं चले लेकिन जब electoral bond के जरीए आएगा तो party के नाम आएगा फिर party उसका इस्तमाल करेगी ये भी एक बड़ी वज़े उस समय गिनाई गई थी दूसरा यही कि अगर नाम ना बताए जाए तो जो सत्ता पक्ष है वो target नहीं कर सकता कि भाई Congress party को ये 1950 करोड रुपए जो मिले ये कहा से मिले ये तो एक shield आप लोगों को मिला ही हुआ था ना जब ये जानकारी नहीं थी कि किन company उने आपको पैसा दिया है तो ये जो दो factors उस वक्त पर बहुत चर्चा में हुए थे इस पर आपका क्या जवाब है पहली बात तो ये है कि देश की जनता जनार्दन होती है और जो political parties होती है वो चंदे से ही चलती है जनता के चंदे से और जनता कोई अधिकार है कि वो जाने की पैसा कहां से आ रहा है सबसे मेत्वकून बात यही है और इसी कारण से ये पूरी scheme आज असमवैदानिक और अवैदानिक मानी गई है कि जनता जनार्दन को नहीं किता चला मगर आपने जो बात कही है हम इस बात को मानते हैं और इस बात को बार बार कहते भी है कि हमारे जो system है हमें उनी को तो बहतर करनी है और व्यवस्ताओं को बहतर करने के लिए जो भी कुछ लाया जाए उसमें ब्रश्टा चार ना हो उसी की बात करी जा रही है वो कह रहे थे कि जो जब ये अरुन जेटली जी ने कहा तो उनकी बातों से ये था कि विपक्ष को भी मिले और किसी को पता भी ना चले अरे भाई लेकिन जो सक्ता में है उसे तो पता चलेगा ना जो सक्ता में बैठा है उसे तो हरे एक पार्टी के बारे में पता चल रहा है लेकिन बागी पार्टी के किसी नेता को किसी को भी नहीं पता चलेगा कि किसको कितना पैसा मिल रहा है मगर मुझे हरानी इस बात की होती है कि मैंने बिल्कुल साफ कहा जब गौरण बाटिया जी ने ये सवाल उठाया था कि इसमें हमने पैसा क्यों लिया जो स्कीम लाई गई है न सरकार के द्वारा अगर संसद में पास हुआ जब तक वो और समवैदानिक और और वैदानिक नह पारी नेता है जिन्हों ने केस फाइल किया था तो ये तो बात साफ हो गई कि अगर हमें जादा पैसा मिला और कुछ दित पहले तो एक अजीवो करीब सर्क भी मैंने सुना था जिसमें ये कह रहते है कि पर हैंड सांसदों को जादा पैसा मिला विपक्ष के नेताओ को कॉ ये यूवाई ने ये ट्म इताओ कि उन्हों ने कईसे पैसा लिया गान अगया था उसका है उसका उथा अजाब दिया आपको याद होगा कि UI ने ये ट्वीट करके बताया था कि उन्होंने कैसे पैसा दिया था PM केर्स पंड में और ये कहते हैं कि चीन के बारे में हम बताएं आपने ही बताएंगे कि राम मादव वहां क्यों जाते हैं पूरी टीम लेकर नितिन गटकरी ट्रेनिंग के लिए क्यों बेजते हैं उनके नेका आपके हेड़कोटर में आकर क्या करते हैं इनके बारे में भी बता दीजे जहां तक बाते राजीव गादी फाउंडेशन की पूरी कॉंग्रिस पार्टी को निचोड़ेगी न तो एक बूंद शरम या नेतिकता मिलेगी नहीं मैं जानना चाहता हूं बताइए कहां पे है मोई यह देखिए एक तस्वीर है राहूल गांदी चीन के साथ पार्टी टू पार्टी समझोता करते हैं सूचना के अधिकार पर हम बात कर रहे हैं देश की सुरक्षा और अखंडता से बढ़के क्या मुद्दा हो सकता है मुझे बता दे यहां पे कॉंग्रिस की प्रवक्ता बैठी हैं कहां पे है मोई यू मैं पढ़ना चाहता हूं मैं तो ढूंड रहा हूं कई सालों से बहुत खोजी व्यक्ति हूं मिल नहीं रहा है दूसरा प्रश्ण इसी पर पूछता हूं राजीव गांधी फाउंडेशन को चंदा चीन ने दिया आज तक बताया है राजीव गांधी फाउंडेशन की क्या मजबूरी थी की चीन से चंदा लेंगे नहीं बताया तीसरी बात सोनिया गांधी जी 15 साल तक भारतिये नागरिक्ता नहीं लेती है सूचना का अधिकार है मेरा नागरिक हूं करोडो नागरिक जानना चाहते हैं 1968 में शादी हुई तिरासी में नागरिक्ता ली क्यों सोनिया गांधी जी 15 साल क्या मजबूरी थी कि भारत की नागरिक्ता आपको लेने की कोई ना इच्छा हुई ना आप ने ली और अब ने एक दो बाते और बताऊंगा जिना जी दर्शकों को पता होनी चाहिए आप एक फैसला लेते हैं जो देश हिप में होता है जो एलेक्टरल बॉंड से पहले की चंदा की व्यवस्था थी उसको सुधार देता है सर्वोट त्याले में मामला जाता है सर्वोट त्याले का फैसला आता है वो कहती है कि इसको हम गैर संविदारिक बताते हैं है हमारी सरकार पर कोई आरोप नहीं लगाया है सर्वोड ट्याले का एक लाइन दिखा दे फैसले में जहां उन्होंने कहा हो कि सरकार ने कोई गलत किया या इनकी मंच्या गलत हो लेकिन मैं आपको बताता हूँ सर्वोड ट्याले ने टूजी लाइसेंस 122 इसके रद किये क्योंकि भरष्टाचारी और कमिशन कोर कंगरिस की सरकार माध्यम से रुपया ले थी थी और उसके साथ दोसों से ज्यादा कोई लाइसेंस जो है वो रद किये क्यों क्योंकि उसमें रिश्वत खोरी करती थी ओर्डिनेंस की बात आपको पता है विशेशादिकार है हमारी सरकार सर्वोत त्याले का इत्ता सम्मान करती है हमने कोई ऐसा ओर्डिनेंस नहीं लाए कि पलट दे लेकिन लालू प्रसाद यादा जो भरष्टाचारी दोशिद हो चुके थे उनके लिए एक ओर्डिनेंस प्रसाद ने जाते हैं तो भी सर्वोत तो प्लट देशन के पैसे के जर्यें एक राजनितिक आंदोलन किया जा रहा था यह सत्य प्रकाश जी ने आरोप लगाया उसका जवाब दीजेगा दूसरा ब्रश्चाचार के खिलाफ आपकी पार्टी आई उन्होंने ब्रशाद के मुद्दे पर लोगपाल कई सारे मुद्दे उठाए बुझे यह बताई यह कि आप लोग चाहते हैं कि वही पुराना सिस्टम हो जिसमें कौन कहां से पाटी के नाम पर चंदा ले रहा है कितनी पेटियां आ रही है कितनी ब्रिफ एस पता ही न चले क्या चाह किसे है यह पूछ रहे हैं तीन सवाल तीनों के जवाब कि किस पुलिटिकल पार्टी को कहां से चंदा मिलता है और आम आदमी पार्टी हमारे देश की पहली पार्टी थी जिसने यह information सारवजनिक की website बनाई सब कुछ डाला पहली चीज पल्टू राम जी की पार्टी की प्रवक्ता कि मैं आगे भी जवाब दूँगी पहले बेशरम जूटी पार्टी पर आजाओं क्योंकि इन्होंने बताया कि इनको लॉक की जानकारी बहुत है तो यह मुझे बता दे शरत रेड़ी का एक भी अकाउंट जिसमें 10 रुपे भी हो कोई फ्रीज हुआ हो एक भी अकाउंट जादा नहीं मांगती दूसरी चीज क्योंकि यह टीवी डिबेट्स में जादा शाहिद बहस करते हैं और कोट नहीं जा पाते हैं गौरव भाटिया जी तो इनको शाहिद पता नहीं है कि हमारे नेता जेल के अंदर बिना चवणनी की रिकवरी के सबूत के अंदर इसलिए हैं क्योंकि भाजपा ने 2018 में PMLA कानून में ऐसे संशोधन कर दिये कि भाजपाईयों के बयान के आधार पर आप किसी को भी जेल में डाल सकते हैं अर्विंद केजरिवाल जी पर आज तक कोई F.I.A.R. नहीं है ट्राइल शुरू नहीं हुआ है चवणनी की रिकवरी नहीं हुए PMLA proceeds of crime की बात कर रहे थी ये वकील बैटे इनको बताईए मनी कोई trail नहीं है दूसरी चीज पल्टू राम जी की पार्टी के प्रवक्ता को ये बताना चाहूंगी कि citizens ये जब Supreme Court पहुचे थे अभी जब बहस चल रही थी electoral bond के मामले में तो बेशरम जूता पार्टी ने चला चला के उनके वकील ने कहा कि citizens को कोई right नहीं है जानने का कि किस से पैसा आया और कहा पैसा आया इसलिए गौरब भाटिया जी 2013 तक जो बता रहे थे कि RSS देश में दंगे करवाती है वो यहां बैठके आज नेतिकता की बात ना करें क्योंकि उनकी पार्टी बदल गई एक चीज और बता दू आपने चाइना का भी मुद्दा उठाया तो इनके अपने सांसद है तापिर गाउ वो चिला चिला के बता रहे बार बार की बचालो यहां पे चाइना आके अग्रेशन कर रहा और हमारी जमीन कबजा लिये आप पिर गाउ को पता नहीं इन्हों ने दुबारा नियुक्त किया कि नहीं वह मैं अपडेटेड नहीं हूं पर इनके अपने सांसद बता रहे हैं कि यहां पे बैट की कैसे जूट फैलाती है इन्होंने फर्स्ट आउंग बोला बारा अजार करोर रुपया जब्त किया गया है केवल भागपा के कार्य करता हूं और मैंने कहा प्रमार देदी यह दिया नहीं देखिए सब के बस की बात नहीं होती कि तालेस साल की उम्र में सर करती है मैडम आपने तो फाइल आग तक एक नहीं उठाई होगी वो क्लाइंट भाग जाएगा जिसका केस हैसी वकी लड़ेंगी इनको यह पता है कि क्या कहां बोला है मैं केवल यह करते क्योंकि आपके अंदर आप इनको चुप कराई है चुप कराई है इनको मैडम अंज नहीं वापस ट्रॉपिक पर हां देख नहीं यह बात आपको तब कहनी चाहिए थी जब वो परस्टल हो रही थी मेरे को तो जांकारी हुई है चीटिंग कर रही थी तो भी गलत चीटिंग कर ली और फेल हो गई थी तीन-चार बार में लेल भी पास किया है आज-9 साल लग थे यह मेरी जांकारी है इनके बारे में मैंने आज तक इनको कोट के अंदर कभी देखा नहीं है अधिवक्ता भी नहीं है वरिश्टा जिवक्ता क्या बनेगी खैर अब सुनिये अभी यह कह रही थी जब पहली बार सेवा करने का मौका मिला अरे नहीं जनता जान गई जब पहली बार मेवा खाने का मौका मिला था अर्विंद केजरिवाल को जूट कैसे बोलते हैं उन्होंने क्या अंजना जी यह नहीं कहा था कॉंग्रेस से समर्थन नहीं लेंगे बीवी की कसंद खाता हूं लिया ना आज क्या यह सवाल नहीं पूचा जाएगा मनीश सोडिया स आपने स्तीफा लिया लेकिन खुद आप इस्तीफा नहीं देते हो जब जेल जाते हो यह दोरे मापदन दिख्यों है क्या यह नहीं पूचा जाएगा वक्त इतनी की जाज़त देता है सत्य प्रकाश मिश्र जी आप से शुरू कर रहे हैं सत्य जल्दी से नहीं गौरव जी पाटी की पक्चले ने पल्टूराम आप लोग हैं कॉंग्रेस को गाली दिया सपा को गाली दिया लालू जी को गाली दिया ऐसी कोई पाटी नहीं बची जिसको केजरीवान ने चोर नहीं बताया और उसकी गोद में जाकर बैठे बच्चों की कसम खाने के बाद नितीश कि राजविती में एक दाग नहीं उनके पर हिलमत नहीं है कि अपना पॉइंट बोल दिया सथ प्रयांका जे देखिए इनको ज्यादा दो लाइंस तिल मिलाने की जुरूत नहीं है इनको अभी चुनाव के परिनाम आ जाएंगे पता चल जाएगा जंता कितना इनका साथ द फर्वक्ता गौरव भातिया जी ने जो बात कही है न उसमें बता दे कि तूजी स्पेक्टर मामले में तीए जी जो आप ही किस नोने मापी क्यों मांगी उनने तो पुरे देश से मापी मांनी चाहिए अपनी बात को आप रखने पाए और बता नहीं पाए कि पिय अप्यन इमांदार प्रदान्मंतरी का कुछ बिगाड नहीं पाएंगे, एक लाक जब भरस्टाचारी नर्क जाते हैं, तो अर्विंद केजरिवाल की मुच का एक बाल आता है, यह है भर epiduakारी अर्विंद केजरिवाल, खुद इन्होंने चंदा लिया है, भरस्टाचारी इन्होंने किया है और एक इमानदार प्रदान मंसरी ने सुनिश्चित किया कि एक पारदर्शिता युक्त एक व्यवस्ता हम बनाएं और आगे भी बनाएंगे